Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? तो जब मैंने डाला कि लास्ट वीडियो है मेरी आज 2023 की, कल जब मैंने अपलोड करी थी, बहुत से चाहने वालों के इतने मैसेज आए हैं, इतने मैसेज आए हैं कि दीदी आप, हम लोग आपसे इतना प्यार करते हैं तो आप हमारे लिए वीडियो डाल, डालिए। कुछ लोग हैं जो मतलब जिन्होंने नेगेटिव कमेंट्स किए या बोला, तो उनके लिए आप प्लीज़ चैनल मत छोड़ो, हमारे लिए वीडियो डालो। तो मुझे लगा कि कुछ कुछ ने तो जीमेल पे भी मुझे मैसेज कर दिए, सब्सक्राइबर थे उनके जीमेल पे भी मैसेज आए हैं कि उन्हें रोना आ रहा है और वो वीडियोस यूट्यूब पे देखना चाहते हैं, वो ब्लॉग का इंतज़ार कर रहे हैं, वीडियो का इंतज़ार कर रहे हैं। तो मैंने उनके जीमेल पर अभी तक कोई रिप्लाई तो नहीं किया, लेकिन मैंने सोचा कि रिप्लाई करने की बजाय मैं मेरे सब्सक्राइबर जो इतने प्यार करते हैं तो उनके लिए क्यों ना मैं वीडियो ही बनाऊं, एक छोटा सा व्लॉग फिर से बना दूं। इतने कमेंट्स से थे कि पढ़कर मेरी आंखों में आंसू आने लग गए कि चाहने वालों की लिस्ट इतनी ज़्यादा बड़ी है कि मैं बता भी नहीं सकती। और कुछ तो चाहने वाले, चेतना ने लिखा कि दीदी हमारा ग्रुप बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करता है और क्या आज वीडियो आएगी, हम 10 बजे इंतज़ार कर रहे हैं आपकी वीडियो का। तो अभी भी मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हूँ और मेरी आंखों में आंसू भी आ रहे हैं। तो मैंने उनको लिखा कि नहीं डियर, आज मेरी वीडियो नहीं अपलोड होगी, नहीं डियर, इतना ही रिप्लाई करा, लेकिन इतना भी करा तब भी मेरी आंखों में आंसू थे। और मैं ये कहना तो नहीं चाहती थी क्योंकि मेरा सब्सक्राइबर मेरे इंतज़ार कर रहे हैं वीडियो का, और मुझे भी ये कहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। लेकिन तभी फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मेरे चाहने वालों के लिए मुझे फिर से व्लॉगिंग करनी चाहिए, वीडियो बनानी चाहिए। जो इतना प्यार करते हैं उनको भी मुझे देखना चाहिए, क्योंकि वीडियो बनाते बनाते एक मुझे लगता है कि दिल से रिश्ता जुड़ जाता है। फिर जब मेरी बेटी को पता चला तो उसने भी मुझे कल फ़ोन किया और जो है बहुत ज़्यादा समझाया काम्या ने कि मम्मा अगर है तो आप अपना ही मेन वीडियो के अंदर रखो और मत किसी को लेके आओ, क्योंकि अगर ऐसा बार बार होएगा तो फिर चैनल के लिए भी अच्छा नहीं होगा। तो मुझे भी उसकी कुछ हद तक बातें अच्छी लगी और जो मेरे सब्सक्राइबर थे उन्होंने भी मुझे ये बोला कि आप उन्हें एक बार साइड में करें क्योंकि चैनल ख़राब होता है इस तरह से, तो आपको अपना ध्यान देना चाहिए वीडियो बनाने के ऊपर और जो नेगेटिव कमेंट्स आ रहे हैं उनकी तरफ बिल्कुल नहीं ध्यान देना चाहिए। तो शीतल ने भी बोला और फैक्ट गर्ल ने इतने मैसेज लिखे, इतने लिखे, और इक्षिता ने भी बहुत ज़्यादा लिखा, गुग्गी जैन ने। अभी फ़िलहाल मैं पढ़ती नाम लेती, अगर मैं कमेंट्स पढ़ने बैठ गई तो वीडियो एक घंटे की बन जाएगी, तो मैं वीडियो कमेंट्स इसलिए मैंने पढ़े नहीं क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो कि इतने कमेंट्स हैं। एक मेरी सिस्टर रिचा, उसका भी कमेंट्स आया, काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए और एक दो जो मेरी भूमिका सब्सक्राइबर भी है और ननंद भी लगती है तो उनका रात को फ़ोन आया, लेकिन नंबर फीड था और मेरा मूड ख़राब था तो मैंने उनका फ़ोन भी नहीं रिसीव किया, क्योंकि मुझे पता था कि उन्होंने मुझे समझाने के लिए फ़ोन किया है, क्योंकि उन्होंने भी काफ़ी भर भर के मैसेज लिखे हैं, जितने भी मेरे चाहने वाले हैं उन्होंने भर भर के मैसेज लिखे हैं कि दीदी आपको ऐसा नहीं करना, आपको वीडियो बनानी है, हम आपकी वीडियो का इंतज़ार कर रहे हैं। तो तभी से जब फिर मेरी बेटी ने भी यही बोला तो मेरा मन थोड़ा सा ऐसे हुआ कि नहीं, मुझे अपने बारे में ही नहीं, खाली जो नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं उनके बारे में ही नहीं, बल्कि मेरे जो चाहने वालों के बारे में भी मुझे सोचना चाहिए और मुझे वीडियो फिर से बनाना चाहिए। तो मैं आपके लिए फिर से आज व्लॉगिंग कर रही हूँ, आपके सामने खड़ी हूँ। तो अब वैसे ही हर दिन की तरह मेरी वीडियोस हर दिन 10 बजे अपलोड होती रहेगी। और कुमकुम जोशी जो मेरे चैनल पर स्टार्टिंग से ही बनी हुई है, उन्होंने तो रात को फ़ोन ही कर डाला तो <laughs> नंबर जो था वो मेरा फीड नहीं किया था, क्योंकि कुमकुम ने उस नंबर से मेरे को फ़ोन किया कि वो नंबर था जो मेरे पास फीड नहीं किया हुआ था, तो मैंने उठाया रात को, हालांकि मैं सो रही थी। नौ बजे हम जब लोग जल्दी सो जाते हैं तो वैसे भी रात को तो वीडियो वगैरह कुछ एडिट करना ही नहीं था, मेरे को कोई काम ही नहीं था, तो मैं रात को नौ बजे सो गई थी। नौ बजे जैसे ही मैं सोई तो उनका फ़ोन आया, लेकिन नाम से नहीं फीड था तो मुझे उठाना पड़ा। कुमकुम ने भी इतना ज़्यादा जो है फील करा कि मैं स्टार्टिंग से आपकी वीडियो देख रही हूँ, मुझे पता है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हो, इतने सारे सब्सक्राइबर आपने करे हैं, इतनी मेहनत करी है, तो आप मामी जी वीडियो बनाइए। तो फिर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगा कि मेरे इतने चाहने वाले हैं कि कमेंट्स ही नहीं, फ़ोन पर भी, जीमेल पर भी मैसेज करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं। तो उसके बाद कुमकुम ने इतना ही नहीं, अपने पापा से भी बात करवाई, कहने लगी कि अब मेरे पापा से बात करो, तो उन्होंने भी, उनके पापा ने भी मुझे बहुत समझाया कि आपको वीडियो बनानी है, चाहे कोई कुछ भी कहे तो आपको ध्यान नहीं देना, और आपने इतनी मेहनत करी है, आप ऐसे अब कैसे सोच सकते हो कि आप वीडियो नहीं बनाओगे। तो तभी से मैंने डिसीज़न ले लिया था कि सुबह मैं नहा धोकर और फ्रेश मूड में आकर और वीडियो जो छोटा सा एक व्लॉग शूट करूँगी, और इसीलिए मैंने आपके लिए ये व्लॉग बना डाला है। तो आपको हर दिन 10 बजे मेरी वीडियोस देखने को मिलती रहेगी। और कौन-कौन जानना चाहता है कि मैं गाजर के हलवे की जो गाजर पाक बनाते हैं उसकी रेसिपी शेयर करूं, नींबू के अचार की रेसिपी शेयर करूं, क्योंकि मैं फ़िलहाल नींबू का अचार बना रही हूं घर पे और गाजर का हलवा भी बनाने वाली हूं, तो मैं उनकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूं। कौन-कौन चाहता है कि मैं शेयर करूं, क्योंकि मैंने जो नींबू का अचार बनाया ना वो इतना अच्छा और टेस्टी अचार बना है कि मैंने फर्स्ट बार बनाया है।
और मैं ये इसलिए मैं दिखाऊंगी व्लॉग में आप लोगों को, क्योंकि हर कोई ऐसा लगता है कि हम नहीं कर सकते, हमारे हाथ का ख़राब हो जाएगा, क्योंकि मेरे मन में भी कहीं ना कहीं यही वहम होता था। लेकिन अब मैंने डाला है तो इतना स्वादिष्ट बना है, तो हम सब कुछ कर सकते हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है कि हम कुछ ऐसा नहीं कर सकते। तो मैं ज़रूर आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी। तो बाय बाय, लव you.